दोस्तों अगर आप वैक्सीनेशन लगा लिए हैं तो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन दोस्तों वैक्सीनेशन का जो सर्टिफिकेट मिलता है उसमें क्या होता है कि आपका मोबाइल नंबर ऐड होता है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन कुछ लोगों का क्या होता है कि दोस्तों उसमें मोबाइल नंबर गलती से किसी दूसरे मेंबर का ऐड हो जाता है, यानी दूसरे व्यक्ति का आपके वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट में मोबाइल नंबर ऐड हो जाता है, तो इससे बहुत सारा प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाता है और फिर आप अपना vaccine certificate को डाउनलोड नहीं कर पाते हैं क्योंकि आपको मालूम नहीं होता है आपके vaccine certificate में आपका कौन सा मोबाइल नंबर ऐड हो गया है। लेकिन जब आप वैक्सीन लगा रहे थे उस समय आप अपना ही मोबाइल नंबर दिए हैं, ये आपको मालूम है। लेकिन वैक्सीन देते हैं उस क्या करते हैं कि हड़बड़ी में कभी कभार मोबाइल नंबर जो आप देते हैं उसमें आपका एक ही अक्षर अगर आपका गलत हो जाता है तो किसी दूसरे मेंबर का वहाँ पर नंबर ऐड हो जाता है। इससे आपका ज़्यादा परेशानी होना स्टार्ट हो जाता है। फिर आप अपना vaccine certificate को डाउनलोड करते हैं अपने मोबाइल नंबर देकर, लेकिन वहाँ पर आपका नया दिखाता है कि इसमें कोई भी आप vaccine certificate नहीं लगाया गया है। तो इसमें फिर आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, आपको फिर मालूम नहीं पड़ता है कि हमारे vaccine certificate में किसका मोबाइल नंबर ऐड हो गया है। अगर आपका भी कुछ इस तरीके से हुआ है या फिर आप जो मोबाइल नंबर दिए हैं वो आपका ही मोबाइल नंबर है, लेकिन फिर भी आप चाहते हैं कि हम अपने vaccine certificate में कोई दूसरा नंबर हम चेंज कराना चाहते हैं, तो उसको भी आप कैसे कर सकते हैं, या फिर आपका जो vaccine certificate में जो मोबाइल नंबर दिए हैं वो आपका नंबर खो गया है, तो अगर इससे भी आप चाहते हैं कि हम अपना दूसरा मोबाइल नंबर कैसे ऐड कर सकते हैं, तो दोस्तों इस तरीके से अगर कोई भी आपका प्रॉब्लम हो रहा है तो इस वीडियो में सारी चीज़ें आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं कि आप, कि आप अपने vaccine certificate में मोबाइल नंबर आप कैसे चेंज कर सकते हैं, घर बैठे बड़े आसानी तरीके से कर सकते हैं, जो इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ बताने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में अंत तक बने रहना है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आपका भी vaccine certificate में किसी दूसरे मेंबर का मोबाइल नंबर ऐड हो गया और उसे आप परेशान हैं कि हम अपना मोबाइल नंबर कैसे ऐड कर सकते हैं, उसका मोबाइल नंबर डिलीट कर कर हम अपना मोबाइल नंबर कैसे ऐड कर सकते हैं, या फिर आपका ही मोबाइल नंबर है लेकिन फिर भी आप चाहते हैं कि हम दूसरा मोबाइल नंबर ऐड कर रहे हैं, तो आप कैसे कर सकते हैं, यानी कि आप vaccine certificate में अपना मोबाइल नंबर कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको कोविन के ऑफिशियल वेबसाइट में आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से आप डायरेक्ट विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आप वेबसाइट पर आएंगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ऊपर में ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर एंड साइन इन, तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है। वैक्सीनेशन लगाते समय आप जो भी मोबाइल नंबर दिए हैं उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पर आपको इंटर करना है।
और अगर आपका दोस्तों अगर मिसलीडिंग हुआ है कि दूसरे मेंबर का मोबाइल नंबर ऐड हो गया है तो उसी मेंबर का मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको इंटर करना है। और अगर आपको उस मेंबर का मोबाइल नंबर मालूम नहीं है तो उसके लिए फिर आपको क्या करना है ये भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आप वैक्सीन लगाते समय जो मोबाइल नंबर दिए हैं उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर आपको इंटर करना है। उसके बाद दोस्तों आपको गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर जितने भी मेंबर इस नंबर के थ्रू से वैक्सीन लगाए होंगे उतने मेंबर का यहाँ पर सर्टिफिकेट शो होगा दोस्तों और यहाँ पर सारा डिटेल्स भी शो होता है। लेकिन दोस्तों अगर आपका गलती से किसी दूसरे मेंबर का मोबाइल नंबर अगर दिया ऐड हो गया तो आपका इस तरीके से नहीं आएगा, यहाँ पर न्यू ऐड करने का ऑप्शन आएगा, तो उसका भी सोल्यूशन हम आगे बात करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपका खुद का ही मोबाइल नंबर है और अगर आपका भी इस तरह से आ रहा है, यानी कि आप इस तरह से आपका शो हो रहा है, तो आप इसमें मोबाइल नंबर कैसे चेंज करा सकते हैं। तो ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको रेज एन इशू, तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा transfer a member to new mobile number, तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको आ जाएगा select a member to transfer, यानी कि यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो इस मोबाइल नंबर से जितने भी मेंबर का यहाँ पर वैक्सीन लगाया होगा उस मेंबर का सारा नाम शो होगा। तो जिस मेंबर का मोबाइल नंबर चेंज कराना चाहते हैं तो उस मेंबर को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आप कौन सा मोबाइल नंबर इसमें आप डालना चाहते हैं, न्यू मोबाइल नंबर, तो यहाँ पर आपको न्यू मोबाइल नंबर आपको इंटर कर देना है। मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों फिर यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों फिर आप जो मोबाइल नंबर दिए हैं उसमें एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको इंटर कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सबमिट रिक्वेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे दोस्तों फिर आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपका सक्सेसफुली हो जाएगा। देख सकते हैं you are your request to transfer member has been completed successfully. तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने vaccine certificate में मोबाइल नंबर को चेंज करा सकते हैं और इस तरह से आपका सक्सेसफुली हो जाएगा और आपका रिक्वेस्ट में चला जाएगा। फिर आपका 24 से 48 घंटे में आपका अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका ही मोबाइल नंबर है तो इस तरीके से आप vaccine certificate में चेंज करा सकते हैं। लेकिन बाय मिस्टेक से अगर आपके vaccine certificate में किसी दूसरे मेंबर का मोबाइल नंबर ऐड हो गया है तो उसको आप कैसे चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर उस मेंबर का आपके पास मोबाइल नंबर है तो उसी तरीके से यहाँ पर आपको इंटर करना है और गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप गेट ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो उसके पास ओटीपी चला जाएगा, जिस मेंबर का भी नंबर होगा उसके पास चला जाएगा। तो दोस्तों उसको सबसे पहले आपको कांटेक्ट करना है और आपको प्यार भरी आवाज़ में आपको बात करना है कि दोस्तों आपका मोबाइल नंबर में एक ओटीपी गया है जो vaccine certificate से रिलेटेड ओटीपी गया होगा, और ये नंबर और ये ओटीपी आपके मोबाइल नंबर में इसलिए गया है क्योंकि बाय मिस्टेक से ऐड हो गया है हमारे vaccine certificate में। तो हम अपने vaccine certificate में मोबाइल नंबर चेंज कराना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आपको ये ओटीपी मांग रहे हैं। अगर वो मेंबर कहेगा कि आप फ्रॉड कर रहे हैं तो दोस्तों उसको आपको सबसे पहले समझाना है कि भाई आपका पास कि भाई आपके पास जो ओटीपी गया उसको आप देखें ध्यान से। अगर आपको नहीं मालूम हो रहा है तो आप इसको सर्च कर सकते हैं कि ये ओटीपी किस कैटेगरी से, किस जगह से आया हुआ है। तो इस तरीके से मालूम कर लेगा और अगर ये वो बंदा अगर अच्छा रहेगा तो आपका ओटीपी मिल जाएगा और ओटीपी ओटीपी लेके आप इस तरह से आप चेंज करा सकते हैं। लेकिन अगर वो पर्सन अगर आपका ओटीपी नहीं दिया, हो सकता है कि उसको समझ में नहीं आ रहा है और वो सोचेगा कि आप फ्रॉड कर रहे हैं, अगर आपको नहीं दे रहा ओटीपी तो उसका सोल्यूशन क्या है कि दोस्तों आप जहां पर भी आपके सामने में वैक्सीनेशन का कैंप लगा होगा उस जगह पर आपको चले जाना है और वहां से आपको बताना है कि हमारे vaccine certificate में कोई दूसरा मोबाइल नंबर ऐड हो गया है, तो उस मोबाइल नंबर को आपको दे देना है, यानी जिस पर्सन का मोबाइल नंबर ऐड हुआ है उसको देना है। उसके बाद वहाँ से वो क्या करेगा कि आपका मोबाइल नंबर चेंज कर देगा। तो दोस्तों अगर आपके vaccine certificate में किसी दूसरे मेंबर का मोबाइल नंबर ऐड हो गया है तो इस तरीके से आप बड़े आसानी से चेंज करा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने vaccine certificate में मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए दोस्तों फिर हम ऐसे ही बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।